हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मिशन डी ट्रिपल एस भी यूटीब चैनल फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन में जरूर देखा किजिए मैं कुछ लिंक शेयर करता हूं जैसे की वेट्सेप ग्रूप और कुछ अन अकेडमी के कोर्सिस तो मैं आज बताना चाहता हूं आपको एन व लिक्त तो यह आती है रेजिस्ट्रेशन के बाद फोम अप्लाई नहीं होता कहियों का फोम अप्लाई हो जाता है उसके बाद उनकी फीस की पेमेंट नहीं होती तो मैं आज सभी के जो सलीशन्स है वो आपको अभी इसमें बताऊंगा यह मैंने ओपन कर रहे हैं इनकी जो खोल रहे है नवद्या विधाल्यासमिति नवद्या.gov.in इस वेबसाइट पे आप जाओगे इस वेबसाइट पे यह लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देऊंगा यहां पे क्लिक करोगे न मीनू पे मीनू पे क्लिक करते ही न आपको क्या मिलेगा यहां पे रिक लिए आपकी असिस्टन कमिशनर की पीजीटी की टीजीटी की आप देख सकते हैं यहां पे और मिसलेनियस केटेगरी ओफ टीचर्स ठीक है और बात करें दूसरा नर्स की और यहां पे असिस्टन ग्रूप सी की टेटरिंग की लोड डिविजन कलर्क की यह सारी की सारी पोस की बात जो में थी यहां पर भी क्लिक करके फिल अप ओन लाइन एपलीकेशन यहां पर क्लिक करके एक लिंक मिलेगा आपको यहां पर इस लिंक पर क्लिक कर देना यह दिखिए 10.77 2019 को यह लिंक जनेरेट हुआ है डाउनलोड पर नीचे जो होता है वहां पर आ जाएंगे ज उसका process में मैं आपको बताता हूँ यह first time apply करने वाला option है यहाँ पर पोस्ट नेम कोई भी apply कर सकते हैं जैसे पीज़टी टीज़टी जो भी आप apply करना चाहते हैं उसके बाद नीचे सारा कुछ मांग लेगा यह आपको पताइए submit करने के बाद आपके email पे mobile number पे एक ID और password generate होगा इनकी तरफ से उसके बाद आपको ID log out कर देनी है जिनकी जो पहली problem आ रही थी कि हमें form apply नहीं हो पारा वो registration करने के बाद सोच रहे थे कि क्या करें उनको ID log out कर देनी है अपनी email address पे जाकर करके अपना email address जो भी वहाँ पे username generate करेंगे और password generate करेंगे उससे आप दोबारा से login करेंगे तो आप apply form कर पाएंगे second problem जो यह थी apply करने के बाद जो फीस आपकी नहीं फिल हो रही थी जो कि मालो 1200 है या 1500 है या 100 sorry 1200 1500 over 1000 है अलग लग फीस है तो उस फीस को कैसे आपने करना है आपको 24 days जो है वेट करना पड़े payment of application fee tab make payment active after 24 hour submitted application form कि application form को submit करने के बाद 24 hour तक आपको वेट करना होगा उसके बाद जो portal है वो खुल जाएगा फिर भी कई ऐसे होंगे जिनका जो last date पे apply करेंगे न अगर वो वीडियो को देख रहे हैं तो 24 hour के बाद भी अगर आपका नहीं हुआ apply तब आप क्या कीजिए साथ की साथ ही इनकी जो help desk के ना उस email address होगा वहाँ पे email कर दीजिए क्योंकि मैंने इनसे direct अभी phone पे भी बात की थी कि ऐसे से बच्चों को problem आ रही है तो क्या किया जाए वो बोले हमारी help desk का यह देखिए nvsrect2019.gmail.com इस पे आप mail कर दीजिए यह यह फोन नंबर दिया हुए यहाँ पे मैंने बात भी की हुई है अच्छे से बात सुनते हैं यहाँ पे आप कर सकते हैं ठीक है और निच्चे आपको whatsapp की link और वो unacademy के link मिलेंगे जहां मैं nvs की अभी preparation जो है न स्टार्ट करवा रहा हूँ वहां हम सभी गठे मिलके nvs की preparation भी करेंगे और और वही स्कूल का भी अगर आपने phone apply नहीं किया हर्याना का तो वह भी apply कर सकते हैं ठेंक्यू ठेंक्स वर वोच्छिंग अगर चैनल पे नई हैं तो please subscribe कर दें ऐसी ही अच्छे अच्छी और वीडियो के लिए